नमस्कार दोस्तों, StudyIQ में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़ और आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे BRTS के बारे में। Bus rapid transit systems क्या होते हैं, किस प्रकार से वो काम करते हैं, उनके स्पेसिफिकेशंस क्या हैं, फीचर्स क्या हैं और भारत में किन शहरों में BRTS है, इन सभी बातों को हम डिस्कस करेंगे। ये टॉपिक अभी न्यूज़ में इसीलिए है क्योंकि गुजरात के शहर Surat में एक नया BRTS corridor start हुआ है रिसेंटली, जिसके कारण अब Surat शहर में भारत का सबसे बड़ा BRTS network बन चुका है। अगर आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर महिपाल राठौड़ हैंडल पर फॉलो कर सकते हैं। मेरे सभी लेक्चर्स के अपडेट्स आपको यहाँ प्राप्त हो जाएंगे और इसी नाम से आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहां पर आप सभी लेक्चर्स के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। StudyIQ Navratri के उपलक्ष्य में अपने सभी कोर्सेज पर 5% एक्स्ट्रा डिस्काउंट दे रहा है। StudyIQ app पर कोर्स परचेस करने से पहले आपको ये कोड यूज करना होगा नवरात्रि 5, और याद रखना ये केवल 26 अक्टूबर तक वैलिड है। तो भारत में कई शहरों में BRTS network चालू हैं। पिछले 13-14 सालों से कई शहरों ने BRTS को अडॉप्ट किया है और इनमें Surat जो गुजरात का सेकेंड लार्जेस्ट सिटी है, वहां पर अभी लेटेस्ट 5 किलोमीटर का नया BRTS corridor शुरू किया गया है। अब ये जो लोकल जगह है इसका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो मे बी गुजरात से हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, वरना आपको केवल ये याद रखना है कि Surat में अब 102 किलोमीटर प्लस 5 किलोमीटर्स, तो टोटल 107 किलोमीटर्स का BRTS corridor है। अब कई जगह मैंने ये पाया कि भोपाल में जो BRTS corridor है वो ज़्यादा लंबा है, कई जगह ये क्लेम किया गया है। मैंने अपनी तरफ से पूरा रिसर्च करने की कोशिश करी, लेकिन मुझे ऑफिशियल इंफॉर्मेशन इन BRTS की कंपनीज की वेबसाइट्स पर नहीं मिली है कि कितने किलोमीटर का नेटवर्क है। देखिए, ये मैं मानता हूं कि थोड़ी जानकारी एग्जैक्ट पता करनी मुश्किल है क्योंकि ये BRTS corridors continuously expand होते रहते हैं, हर शहर में कभी कभी ना कभी कोई ना कोई नया कॉरिडोर इनॉग्रेट होता है। तो वैसे आपसे कोई सवाल पूछने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूं क्योंकि मैं खुद इसके बारे में श्योर नहीं हूं, तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं आपको ये बात बताऊं कि कई जगह भोपाल आपको लिखा हुआ मिलेगा कि लार्जेस्ट BRTS network है, कई जगह Surat. अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ आर्टिकल्स आए हैं Surat वाले इनॉग्रेशन को लेकर, वो सभी Surat को देश का सबसे बड़ा BRTS corridor बता रहे हैं। तो Surat में 1,35,000 कम्यूटर्स डेली 166 बसेस के माध्यम से BRTS system को इस्तेमाल करते हैं। और इसकी खास बात यह रहेगी कि यहाँ पर इलेक्ट्रिक बसेस भी जल्द ही शुरू कर दी जाएंगी surat BRTS में अंडर द फेम स्कीम। अब आप लोगों से एक सवाल है, आपको जवाब देना है कमेंट में, फेम इंडिया स्कीम का फेज 2 कब शुरू हुआ था या कब शुरू होने जा रहा है? ऑप्शंस हैं दिसंबर 2018, अप्रैल 2019, दिसंबर 2019 या दिसंबर 2020। तो आपको केवल ए बी सी डी में से कोई एक ऑप्शन चूज करना है। अब बात करते हैं BRTS की। BRTS का फुल फॉर्म होता है bus rapid transit system. नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे, rapid ट्रांजिट का मतलब है कि त्वरित गति से एक जगह से दूसरे जगह तक चले जाना। That is why it is called rapid transit. यहां पर एक high quality bus based transportation network बनाया जाता है जो तेजी से, कंफर्टेबली और सस्ते दामों पर लोगों को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाए। और इसकी जो कैपेसिटी होती है वो मेट्रो सिस्टम्स के बराबर होती है। मेट्रो लेवल की कैपेसिटीज पर रोड के माध्यम से, बस के माध्यम से कम्यूटर्स को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने का काम करता है BRTS. और इसकी सबसे खास बात यह है, BRTS का सबसे मेन फीचर ये होता है कि यहाँ पर डेडिकेटेड बस लेन होती है, यानी कि बस के चलने के लिए अलग ही रास्ता होगा। मान लो अगर ये रोड है तो ये कितने लेन की सड़क है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। अब अगर यहाँ पर दस लेन भी है तो इनमें से एक लेन तो भारत में पार्किंग में चला जाता है और फिर बाकी बचे तीन लेन में लोग गाड़ी चला रहे हैं। लेकिन ये वाली जो लेन है ये केवल बस के लिए है, इसमें कोई भी रेगुलर ट्रैफिक अंदर नहीं जा सकता है। आप देख ही रहे हैं यहाँ पर कोई भी कार या ऑटो रिक्शा या बाइक इस रोड का इस्तेमाल नहीं कर रहा, यहाँ पर केवल बस चल सकती है और इसीलिए एक डेडिकेटेड बस कॉरिडोर यहाँ पर है and that is the basic feature of a BRTS corridor. BRTS के साथ एक टर्म और कई बार एसोसिएट किया जाता है बीआरटी कॉरिडोर। तो देखो बहुत सारे कॉरिडोर्स मिलकर एक BRTS बनाते हैं, यानी कि कॉरिडोर्स मिलकर सिस्टम बनाते हैं। तो बीआरटी कॉरिडोर हम तब कहेंगे जब कोई भी रास्ता मिनिमम तीन किलोमीटर लंबा हो जहां पर केवल बसेस चल सकें, यानी कि एक डेडिकेटेड बस कॉरिडोर अगर तीन किलोमीटर की दूरी के लिए बनाया गया है तो उसे हम बीआरटी कॉरिडोर कहेंगे। अगर एक किलोमीटर के लिए बस की अलग लेन बना दी तो उसे हम बीआरटी कॉरिडोर काउंट नहीं करते। It should be contiguous road of three kilometre जो केवल बसेस के लिए रखा गया है अलग से। ये बीआरटी कॉरिडोर की एक मिनिमम रिक्वायरमेंट है। और जब बहुत सारे बीआरटी कॉरिडोर एक शहर में शुरू हो जाते हैं तो एक बड़ा नेटवर्क बन जाता है जिसे हम कहते हैं BRTS. भारत के कई शहरों ने BRTS को अपनाया था। 2006 में पूना से शुरुआत हुई थी BRTS कॉरिडोर्स के बनने की और Poona was the first city और लेटेस्ट है इस वक्त हुबली धारवाड़, जहां 2020 में ही पहला बीआरटी कॉरिडोर शुरू हुआ है। इस बीच 2006 से लेकर 2011-12 के बीच में कई शहरों ने ये BRTS प्रोजेक्ट शुरू किए, लेकिन मैं ऐसा ऑब्जर्व कर रहा हूं कि पिछले चार पांच सालों में BRTS के प्रति शहरों का रुझान कम हो गया है। मुझे नहीं लगता कि पिछले चार सालों में किसी शहर ने BRTS का नया प्रोजेक्ट अनाउंस किया हो। हाँ, पुराने सिस्टम्स में वो कॉरिडोर ऐड करते जा रहे हैं जैसा सूरत ने अभी किया है, लेकिन पूरी तरह से नया एक BRTS system announce I don't think किसी सिटी ने किया है। तो अर्ली टू थाउजेंड्स में आप मान सकते हैं, लेट टू थाउजेंड्स तक ये BRTS बहुत पॉपुलर थे। स्पेशली अहमदाबाद का BRTS जब चालू हुआ था 2009 में तो वो काफ़ी सक्सेसफुल रहा था, तो उसको देखकर कई शहरों ने इसे अपनाया। इंदौर का BRTS सिस्टम काफ़ी अच्छा, काफ़ी डेवलप्ड है, बढ़िया नेटवर्क है। भोपाल का भी BRTS नेटवर्क काफ़ी वेल डेवलप्ड है। तो इन शहरों में BRTS अच्छे से काम कर रहे हैं। कुछ शहर जैसे कि अमृतसर, वहाँ पर अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, पूरा नहीं हुआ है काम BRTS का। दिल्ली एकमात्र ऐसा शहर है भारत का जहाँ पर बीआरटी कॉरिडोर शुरू हुआ था, लेकिन कई तरह की वहां पर दिक्कतें आई और अल्टीमेटली दिल्ली ने उस बीआरटी कॉरिडोर को बंद कर दिया। तो भारत में दिल्ली अभी तक इकलौता शहर है जिसने बीआरटी को बंद किया हो, ये याद रखना।
दुनिया में बीआरटी सिस्टम्स का जो ये कॉन्सेप्ट है सबसे ज़्यादा लैटिन अमेरिका के देशों में फॉलो किया जाता है। साउथ अमेरिका के देश जैसे कि ब्राज़ील, इक्वाडोर, इन सब में बीआरटी बहुत ज़बरदस्त हिट है। ब्राज़ील के 21 शहरों में बीआरटी कॉरिडोर्स चलते हैं, BRTS सिस्टम्स हैं और Brazil is the country with maximum number of BRTS systems in the world, 21 cities में है। लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा बीआरटी नेटवर्क है इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में, जहां पर 250 किलोमीटर के कॉरिडोर्स ऑलरेडी काम कर रहे हैं। अब हम बात करते हैं bus rapid transit के एसेंशियल फीचर्स के बारे में। एसेंशियल फीचर यानी कि ये वो फीचर्स, वो पांच फीचर्स हैं जो किसी भी नॉर्मल बस नेटवर्क को बीआरटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगर इनमें से कोई फीचर नहीं है तो फिर हम उसे बीआरटी नेटवर्क नहीं कह सकते, वो एक नॉर्मल बस नेटवर्क होगा जो कि लगभग दुनिया के हर बड़े शहर में मौजूद होता है। तो पहला फीचर है डेडिकेटेड राइट ऑफ वे, यानी कि बसेस के लिए एक अलग से रास्ता होना चाहिए, बस ओनली लेन होनी चाहिए ताकि बसेस तेजी से ट्रैवल कर सकें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो रोड जा रही है ये नॉर्मल ट्रैफिक के लिए है, लेकिन ये जो फेंसिंग करी हुई दो लेन है बीच में, ये केवल बीआरटी नेटवर्क के लिए रिजर्व रखी गई है। यहाँ पर और कोई गाड़ी ट्रैवल नहीं कर सकती, केवल बसेस इस रास्ते पर ट्रैवल कर सकती है। तो ये हो गया पहला डेडिकेटेड राइट ऑफ वे। यहाँ पर मिक्स्ड ट्रैफिक का कंजेशन अवॉइड हो जाता है। मिक्स्ड ट्रैफिक मतलब जब यहाँ पर बसेस के अलावा कार, स्कूटर जैसा ट्रैफिक आता है तो वो मिक्स्ड ट्रैफिक हो जाता है, लेकिन ये सिचुएशन इस लेन में नहीं होगी, बाकी का पूरा ट्रैफिक यहाँ पर चलेगा, मिक्स्ड ट्रैफिक इन लेन्स में आपको देखने को मिलेगा। सेकेंड है बस वे अलाइनमेंट। जो बस के लिए स्पेशल लेन बनाई गई है वो सेंटर में होनी चाहिए, ना कि एक तरफ। इनफैक्ट अगर आप दिल्ली में रहते हैं तो आपने भी नोटिस किया होगा, दिल्ली में भी कई जगह इस तरह की लेन बना दी जाती है, जो लेफ्ट मोस्ट लेन है वो केवल बसेस या हैवी व्हीकल्स जैसे ट्रक्स के लिए होती है, तो ट्रक्स को उसी में चलना होता है। लेकिन यहाँ पर BRTS सिस्टम में बस की जो लेन है वो सेंटर में होनी चाहिए, रोड के बीच में। तो अगर ये रोड है तो यहाँ बीच वाली दो लेन रिजर्व होनी चाहिए बस के लिए, ना कि साइड वाली। तो इससे क्या होता है कि जो साइड का ट्रैफिक है, कार्स जहाँ खड़ी रहती हैं, पार्कड होती हैं, टर्न करना होता है कार्स को, वो वाला ट्रैफिक अवॉइड किया जा सकता है। तो अगर एक BRTS नेटवर्क का आइडियल मैं आपको एग्जाम्पल दिखाऊं तो वो ये होगा। यहाँ पर दो लेन है मिक्स्ड ट्रैफिक के लिए और उसके बाद सेंटर की जो दो लेन है वो रिजर्व कर दी गई है बसेस के लिए। फिर यहाँ बीच में एक बस स्टैंड बना हुआ है जहां पर लोग आएंगे और बसेस में बैठेंगे, तो बस हर कहीं नहीं रुकेगी, केवल एक्सक्लूसिव स्टॉप्स हैं वहीं पर रुकेगी। तो इन बस प्लेटफॉर्म्स को रोड के बीच में रखा गया है। आमतौर पर बस स्टैंड जो होते हैं वो रोड के साइड में होते हैं, यहाँ कर्ब जिसे हम कहते हैं रोड का साइड, वहां पर देखे जाते हैं नॉर्मल बस सिस्टम्स में, लेकिन बीआरटी में ये बीच में होते हैं। ये भी एक और इंपॉर्टेंट खासियत है। तीसरा फीचर है BRTS का ऑफ बोर्ड फेयर कलेक्शन। आमतौर पर क्या होता है, हम बस में चढ़े, कंडक्टर हमारे पास आएगा, पैसे मांगेगा, हमें टिकट देगा। अगर नहीं आता भीड़ के कारण तो हम खुश हो जाते हैं कि हमने दस रुपये बचा लिए। लेकिन BRTS में ऐसा नहीं होता। BRTS में पहले बस में चढ़ने से पहले ही कम्यूटर को टिकट खरीदना होगा। और कई जगह इस तरह के दरवाजे लगे हुए हैं जहां पर आप टोकन दिखा सकते हैं या फिर स्मार्ट कार्ड्स दिखा सकते हैं और उसमें से पैसा कट जाएगा और आप इस बस स्टैंड के अंदर एंटर कर सकते हैं। तो ये सिस्टम्स भी हैं और ज़्यादातर जगह टिकट पहले ही दे दिया जाता है ताकि बस के अंदर टिकट का काम कंडक्टर को ना करना पड़े। तो उससे क्या होता है, डिले अवॉइड होता है। और दूसरा, बस के अंदर आपको भी वेट नहीं करना पड़ेगा कंडक्टर का, आप अपना कम्यूट आराम से करें, बैठें, किताब पढ़ें, StudyIQ के वीडियोस देखें या फिर गाने सुनें, आपकी मर्जी है। चौथा, इंटरसेक्शन ट्रीटमेंट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंटरसेक्शन का मतलब होता है, हम जिसे आमतौर पर उत्तर भारत में कहते हैं चौराहा, जहां पर चार रोड आकर मिल रही हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, नॉर्मली ट्रैफिक सिग्नल होते हैं, आप जानते ही होंगे, सिग्नल रेड है तो आपको रुकना है, ग्रीन है तो आप निकल सकते हैं। अब प्रॉब्लम ये आती है कि जब बीआरटी कॉरिडोर बना हुआ है, जैसे यहाँ पर आप देखिए ये कॉरिडोर बना हुआ है, तो इसको भी इस इंटरसेक्शन को या चौराहे को क्रॉस करना होगा। लेकिन यहाँ पर एक आइडियल BRTS में क्या होना चाहिए कि बसेस को हमेशा जाने की परमिशन मिले, अगर बस जा रही है तो दूसरा ट्रैफिक रोक दिया जाए। लेकिन ये कैसे पॉसिबल है जब यहां से आने वाली गाड़ी को ये टर्न लेना मना हो, प्रोहिबिटेड हो। अगर ये टर्न मना है तो वो बस का रास्ता नहीं काट सकती, बस सीधा सीधा निकल जाएगी और ये वाला टर्न प्रोहिबिटेड होगा। यहाँ से गाड़ियों को केवल इधर जाने दिया जाए और फिर उन्हें यू टर्न लेके यहाँ से यहाँ जाएं और ऐसे करके कुछ बनाया जा सकता है। कई जगह अंडर पासेस बनाए जाते हैं। अब ये सब आइडियल सिस्टम में होता है, आप जानते ही हैं 90% केसेस में ऐसा नहीं होगा। 90% केसेस में बस को भी यहाँ पर रुकना पड़ेगा, रेड लाइट होगी बस के लिए, लेकिन फिर भी बसेस को प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट दिया जाना चाहिए जहां कहीं भी पॉसिबल हो इंटरसेक्शंस पर। उससे ट्रैफिक, बस का ट्रैफिक बहुत ही फास्ट मूव करेगा कंपेयर टू अदर कार्स। पांचवा फीचर है प्लेटफॉर्म लेवल बोर्डिंग। इसका मतलब ये होता है कि जहां पर भी BRTS के बस स्टैंड है वहां पर ऐसा एक रेज्ड प्लेटफॉर्म होना चाहिए जो इस हाइट पर हो, 2-3 फीट 4 फीट ऊपर हो, ताकि डायरेक्टली पैसेंजर्स बस के अंदर बैठ पाएँ। तो जैसे ही बस आकर रुकेगी, ये एक ऑटोमेटेड दरवाज़ा है जो खुल जाएगा और इससे यात्री बस में चढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक टिपिकल BRTS का बस स्टैंड है। तो यहाँ पर चढ़ने के लिए एक रैंप भी बनाया हुआ है, तो जो व्हील चेयर यूज़ करते हैं, डिसेबल्ड लोग हैं, उनके लिए भी आसानी है कि आप व्हील चेयर लेकर यहाँ से आराम से चढ़ सकते हैं और उसके बाद बस में डायरेक्टली बैठा जा सकता है। और इससे बूढ़े लोगों को भी, जिनके घुटनों में दिक्कत है, उन्हें भी सहूलियत होती है अगर आप सीधा इस प्लेटफॉर्म से बस में पहुँच जाते हैं, ऊपर नीचे चढ़ना उतरना नहीं पड़ता। इससे एक्सीडेंट्स में भी कमी आती है और साथ ही साथ ये सेफ भी है और इससे टाइम भी कम लगता है, वरना बस स्टैंड पर अमूमन 1 मिनट 2 मिनट बस को रोकना पड़ता है ताकि पैसेंजर्स उतरें और पैसेंजर्स चढ़ें। लेकिन ये काम बहुत ही फास्ट तरीके से किया जा सकता है अगर प्लेटफॉर्म बिल्कुल बस के लेवल का हो। अब BRTS का रेगुलर बस सर्विसेज के ऊपर फायदा क्या है? देखो, BRTS एक तरह से मेट्रो की तरह काम करता है। यहाँ पर बस वो इलेक्ट्रिक ट्रेन नहीं चल रही है, बाकी जितने भी फीचर्स हैं आपने देखा होगा वो मेट्रो जैसे ही हैं। इसके कारण BRTS बस सर्विसेज ज़्यादा रिलायबल होती हैं, समय पर चलती हैं, कन्वीनियंट है, लोगों को उतरने चढ़ने में आसानी है और बहुत ही फास्ट होती हैं कंपेयर टू रेगुलर बस, जो मिक्स्ड ट्रैफिक में, नॉर्मल ट्रैफिक में फंस जाएगी। यहाँ पर BRTS के लिए अलग से कॉरिडोर है, तो ये काफ़ी तेज़ी से ट्रैवल कर सकती है।
और अगर BRTS को सही से इंप्लीमेंट किया जाए तो ये जो रेगुलर स्लो बसेस हैं उनको बहुत ज़्यादा सुधार सकती है, किसी भी शहर के ट्रांसपोर्ट नेटवर्क को बिल्कुल चेंज कर सकती हैं। और इसका एक एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है बोगोटा कोलंबिया में, जो लैटिन अमेरिकी देश है, वहाँ पर बहुत अच्छा इस्तेमाल किया गया है BRTS का। तो BRTS बनने से पहले बोगोटा शहर में 2700 बसेस म्यूनसिपैलिटी वहाँ की यूज़ करती थी या चलवाते थे वो, जिससे कि 16 लाख पैसेंजर्स डेली ट्रैवल कर सकें। बीआरटी इंप्लीमेंट करने के बाद जब उन्होंने अपना सिस्टम सुधारा तो केवल 630 बसेस में वो काम होने लगा जो 2700 बसेस में होता था, और इससे ट्रांसपोर्ट ज़्यादा लोग हो रहे थे। 19 लाख लोगों को ये लोग डेली ट्रांसपोर्ट कर रहे थे यूजिंग जस्ट 630 बसेस। तो केवल एक चौथाई बसेस में उससे पहले से भी ज़्यादा लोगों को ट्रांसपोर्ट किया जा रहा था। तो ये जो छोटी फ्लीट है ये एक तो डबल स्पीड पे चल रही थी और उसके कारण वो ज़्यादा चक्कर लगा सकती है, जिसे हम कहते हैं ज़्यादा फेरे लगाए जा सकते हैं एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, और इससे एयर पोल्यूशन में भी बोगोटा में भारी कमी देखी गई। दुनिया भर में शहरों की आबादी लगातार बढ़ रही है और उनके कारण ट्रांसपोर्टेशन नेटवर्क्स पर दबाव बढ़ रहा है। ऐसे में अगर जितना ज़्यादा प्राइवेट गाड़ियाँ इस्तेमाल होती हैं तो पॉल्यूशन बढ़ेगा। तो ऐसे में सिटीज़ ये चाहेंगे कि अपने बस ट्रांसपोर्ट नेटवर्क्स को वो ज़्यादा सुदृढ़ करें ताकि जो पॉल्यूशन होता है ट्रांसपोर्टेशन या गाड़ियों के कारण वो कम हो सके। ऑलरेडी दुनिया में सबसे बड़ा जो एमिशन का सोर्स है वो ट्रांसपोर्टेशन ही है और इसको कम करना डेवलपिंग कंट्रीज़ के स्पेशली बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि पॉल्यूशन से उन्हीं की आबादी को नुकसान है। अगर भारत में पॉल्यूशन है तो हमारी ही रेस्पिरेटरी हेल्थ पर नुकसान होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट कार्स को रोड से हटाया जाए या फिर उनके यूजेज को कम किया जाए, तो उसके लिए बस नेटवर्क्स को स्ट्रांग होना, फास्ट होना बहुत ही ज़रूरी है। इससे ट्रैफिक कंजेशन भी घटेगा और जो लो इनकम एरियाज़ हैं जो जनरली बस जैसे ट्रांसपोर्ट नेटवर्क्स पर निर्भर हैं वो आसानी से एक जगह से दूसरी जगह तक जा सकते हैं। तो बस ट्रांसपोर्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है दुनिया के लगभग सभी बड़े शहरों के भविष्य के लिए। अगर BRTS को सही से इंप्लीमेंट किया जाए तो कार्स को कम किया जाएगा और बसेस को ज़्यादा सड़कों पे लाया जाएगा और ये काफ़ी लो कॉस्ट पर किया जा सकता है without implementation of metro rail projects. Problem क्या है, मेट्रो रेल प्रोजेक्ट्स जो हैं वो बहुत ही कॉस्टली हैं। अब भारत के कई शहर पिछले पाँच सालों में मेट्रो रेल बनाना चाह रहे हैं, लेकिन आप समझिए इस बात को कि मेट्रो इतना सस्ता नहीं पड़ता है। दिल्ली का जो मेट्रो का फेज़ थ्री था उसमें पर किलोमीटर कॉस्ट 552 करोड़ रुपीस थी, विच वॉज फॉर अंडरग्राउंड, और जो ओवरग्राउंड है जो ऊपर चलती है मेट्रो उसके लिए 221 करोड़ रुपए पर किलोमीटर का कॉस्ट आया था। उसके कंपैरिजन में अगर आप देखें जो लेटेस्ट देश का BRTS नेटवर्क है कर्नाटक के हुबली धारवाड़ में, उसकी कॉस्ट पड़ी है केवल 44 करोड़ रुपीस पर किलोमीटर। तो ये ऑलमोस्ट वन टेंथ कॉस्ट है मेट्रो के कंपैरिजन में। तो जिस शहर में BRTS इंप्लीमेंट किया जा सकता है वहां पर ये किया जाना चाहिए, क्योंकि इसकी कॉस्ट बहुत ही कम होती है। आपने देखा ही है, इसमें बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, एक लेन को अलग करना है, बस स्टैंड बनाना है और कुछ स्पेशल बसेस खरीदनी होती है। ज़्यादातर जो कॉस्ट है वो लो, लो फ्लोर बसेस या एसी बसेस खरीदने में जा रही है। तो BRTS कॉरिडोर्स को इंप्लीमेंट करना is much more easier and cheaper for cities than metro rail projects. अब मैंने आपसे एक सवाल पूछा था लेक्चर की शुरुआत में इलेक्ट्रिक बसेस के बारे में, तो आपको फेम स्कीम को याद रखना है, faster adoption and manufacturing of electric vehicles in India scheme. इसका फेज टू चालू हो चुका है। कब चालू हुआ था? अप्रैल 2019 में। ये scheme department of heavy industry, ministry of heavy industries and public enterprises द्वारा चलाई जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है और ये स्कीम पार्ट है national electric mobility mission plan का। इसका मेन थ्रस्ट क्या है कि देश में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का जो खरीद फरोख्त है, यूज़ है, वो बढ़े, उसके लिए सब्सिडी दी जाती है। और जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं अगर आप उन्हें खरीदते हैं, चाहे वो माइल्ड हाइब्रिड हो, strong hybrid, plug in hybrid, battery electric vehicles, उन सभी पर सरकार अभी सब्सिडी दे रही है अंडर दिस फेम स्कीम। तो उसी के तहत सूरत जैसे सिटीज़ को, सिटी म्यूनसिपैलिटीज़ को, कंपनीज को इलेक्ट्रिक बसेस लॉन्च करने के लिए भी सब्सिडी दी जा रही है। तो उसी के तहत सूरत अपने BRTS नेटवर्क पर इलेक्ट्रिक बसेस को लॉन्च करेगा। इस स्कीम का फेज़ वन शुरू हुआ था 2015 में और पूरा हो गया था 2019 में। फेज़ टू शुरू हुआ है अप्रैल 2019 में और खत्म होगा मार्च 2022 में। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। Thank you very much for watching this. Have a great day.